नमस्कार दोस्तों, मैं अभिषेक आपका abhishek tutorial पे स्वागत करता हूं। आज हम लोग हिंदी का ऑब्जेक्टिव देखेंगे, ठीक है। हिंदी का ऑब्जेक्टिव का ये फर्स्ट वीडियो है, सब्जेक्टिव का वीडियो दिया जा चुका है, लेकिन हिंदी का ऑब्जेक्टिव का ये फर्स्ट वीडियो है Question Out Series के तहत। तो बिल्कुल ध्यान से देखेंगे और जो भी लोग पहली बार जुड़ रहे हैं उन्हें बता दूं कि Question Out Series से ही आपके सवाल पूछे जाएंगे, ठीक है। तो आपको पूरा का पूरा याद कर लेना है, सिर्फ वीवीआई नहीं, टोटल याद करना है, ठीक है। बहुत लोग जो है वीवीआई सिर्फ याद कर रहे हैं, तो वो मत करना अपने साथ, ठीक है। टोटल याद करना है, मैं बार बार बोल रहा हूँ। तो आइए वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। और जितने भी Question Out Series की तरह कोई वीडियो नहीं देखे हैं तो आपका प्लेलिस्ट बना हुआ है, ठीक है। करीब करीब हिंदी का Part 7 हो चुका है और ये आपका हिंदी का पार्ट 8 है। तो आप जाकर प्लेलिस्ट में जाकर देख लीजिए, सभी सब्जेक्ट का आपको मिल जाएगा। तो आइए आज की क्लास हम लोग शुरू कर लेते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, संपूर्ण क्रांति का आह्वान किसने किया था? और ये वीवीआई है, संपूर्ण क्रांति का आह्वान जो है वो किसने किया था? तो इसका जो राइट आंसर है वो है आपका जयप्रकाश नारायण ने संपूर्ण क्रांति क्रांति का आह्वान किया था। नेक्स्ट है आपका गांव का घर शीर्षक कविता का रचयिता कौन है? गांव का घर शीर्षक कविता का रचयिता कौन है? ज्ञानेंद्र पति, मुक्तिबोध, रघुवीर सहाय या अशोक वाजपेयी। तो इसके जो राइट आंसर हो जाएंगे वो हो जाएंगे ज्ञानेंद्र पति। नेक्स्ट है प्यारे नन्हे बेटे के शीर्षक कविता के कवि बताइए। प्यारे नन्हे बेटे के शीर्षक कविता के कवि कौन है? ठीक है, तो ये है आपके विनोद कुमार। नेक्स्ट है छप्पे शीर्षक पाठ के रचयिता कौन है? ऑप्शन है सूरदास, तुलसी, भूषण, नाभादास। देखो नाभादास का दो नाम है, नाभादास को आपको कबीरदास भी बोला जाता है और नाभादास भी बोला जाता है, ठीक है। इसका मैं सब्जेक्टिव में भी बताया था, अगर सब्जेक्टिव वीडियो देखे होगे तो, तो दोनों एक ही नाम है, नाभादास और कबीरदास। तो इसके जो पाठ के रचयिता हैं वो है आपके नाभादास, यानी राइट आंसर हो जाएगा आपका नाभादास। अगर यहाँ पे कबीरदास होता तो कबीरदास राइट आंसर हो जाता। नेक्स्ट है जयशंकर प्रसाद किस बात के कवि थे? जयशंकर प्रसाद किस बात के कवि थे? ठीक है, तो यहाँ पे इसका राइट आंसर है आपका छायावाद। जयशंकर प्रसाद छायावाद के कवि थे। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है वीवीआई है कि संपूर्ण क्रांति का आह्वान किसने किया था? पहला ऑप्शन है बाल गंगाधर तिलक, सेकंड है आपका सुभाष चंद्र बोस, थर्ड जयशंकर प्रसाद। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका जयशंकर प्रसाद, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका गांव का घर शीर्षक कविता का रचयिता कौन है? गांव का घर शीर्षक कविता का रचयिता कौन है? ज्ञानेंद्र पति, मुक्तिबोध, रघुवीर सहाय या अशोक वाजपेयी। तो इसके जो राइट आंसर हो जाएंगे वो हो जाएंगे ज्ञानेंद्र पति। नेक्स्ट है प्यारे नन्हे बेटे के शीर्षक कविता के कवि बताइए। प्यारे नन्हे बेटे के शीर्षक कविता के कवि कौन है? ठीक है, तो ये है आपके विनोद कुमार।
नेक्स्ट है, छप्पे शीर्षक पाठ के रचयिता कौन है? ऑप्शन है सूरदास, तुलसी, भूषण, नाभादास। देखो नाभादास का दो नाम है, नाभादास को आपको कबीरदास भी बोला जाता है और नाभादास भी बोला जाता है, ठीक है। इसका मैं सब्जेक्टिव में भी बताया था, अगर सब्जेक्टिव वीडियो देखे होगे तो, तो दोनों एक ही नाम है, नाभादास और कबीरदास। तो इसके जो पाठ के रचयिता हैं वो है आपके नाभादास, यानी राइट आंसर हो जाएगा आपका नाभादास। अगर यहाँ पे कबीरदास होता तो कबीरदास राइट आंसर हो जाता। नेक्स्ट है, जयशंकर प्रसाद किस बात के कवि थे? जयशंकर प्रसाद किस बात के कवि थे? ठीक है, तो यहाँ पे इसका राइट आंसर है आपका छायावाद। जयशंकर प्रसाद छायावाद के कवि थे। देखिए ये जो क्वेश्चन लेके लिया हूँ मैं, ये आपको एग्जाम में जो है वो ऑब्जेक्टिव टाइप के रहेंगे, ठीक है, लेकिन मैंने फिलर्स के रूप में लिया है ताकि दो ऑप्शन दिया देना पड़े मुझे, ठीक है। अगर मैं लिख कर लेता तो उसमें चार ऑप्शन देना पड़ता, तो दो ऑप्शन देकर मैं इसका आंसर दे रहा हूँ, उसमें आपको ऑब्जेक्टिव दिया जाएगा। जिस पुरुष में नारित्व नहीं वह क्या है? जिस पुरुष में नारित्व नहीं वो क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अपूर्ण है, ठीक है। स्लेट पर या लाल खरिया, स्लेट पर या लाल खरिया मल दी ही किसी ने, मल दी हो किसी ने, तो क्या होगा? चाक होगा या अबीर होगा? चाक होगा या अबीर होगा? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? चाक हो जाएगा। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? चाक हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, आज दिशाएं भी हंसती हैं, आज दिशाएं भी हंसती हैं, है उल्लास, है उल्लास पर छाया। क्या छाया? उल्लास किस पर छाया है? तो उल्लास किस पर छाया है? विश्व पर छाया है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? विश्व। आज दिशाएं भी हंसती है, है उल्लास विश्व पर छाया। नेक्स्ट है, जयशंकर प्रसाद का जन्म कहाँ हुआ था? ठीक है, ये वीवीआई क्वेश्चन है। जयशंकर प्रसाद का जन्म कहाँ हुआ था? ठीक है, तो जयशंकर प्रसाद का जन्म जो है वो वाराणसी में हुआ था। इसका राइट आंसर वाराणसी हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका, बाढ़ आती थी पर इतनी प्रचंड या प्रखंड, प्रचंड या प्रखंड, तो इसका जो हो जाएगा इस प्रचंड, यानी इतनी प्रचंड नहीं, बाढ़ आती थी लेकिन इतनी प्रचंड नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्धनारीश्वर के लेखक का नाम बताइए। अर्धनारीश्वर के लेखक का नाम बताइए कि अर्धनारीश्वर लेखक कौन है। पहला ऑप्शन है मोहन राकेश, सेकंड है सुभद्रा कुमारी, थर्ड है रामधारी सिंह दिनकर और फोर्थ है आपका नामवर सिंह। ठीक है, चार ऑप्शन यहाँ पे दिए गए हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वो है आपका रामधारी सिंह दिनकर। अर्धनारीश्वर के लेखक जो हैं वो आपके रामधारी सिंह दिनकर हैं। बस आपको यहाँ से सुनते चलना है, कोई स्क्रीनशॉट लेने की जरूरत नहीं है हिंदी ऑब्जेक्टिव के लिए, ठीक है। और टोटल हिंदी ऑब्जेक्टिव जितना मैं दूंगा टोटल याद कर लेना, इसमें मत देखना कौन भी बी आई है कौन क्या है, क्योंकि हिंदी ऑब्जेक्टिव याद करने में टाइम नहीं लगता है। उसने कहा था शीर्षक पाठ किस विद्या की रचना है? उसने कहा था शीर्षक पाठ किस विद्या की रचना है? ठीक है, पहला है कहानी, सेकंड कविता, थर्ड गीत और फोर्थ क्या है, नाटक है। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ठीक है, इसका राइट आंसर कहानी हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है पद्मावत के कवि हैं। पद्मावत के कवि हैं, पद्मावत के कवि कौन है? पहला है गोस्वामी तुलसीदास, नाभादास, जायसी या सूरदास। तो पद्मावत के कवि जो हैं वो है आपके Malik Mohammad Jaisi, option number C, option number C हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग यहाँ पे देखेंगे।
डाउटनट बच्चों, आप किसी भी सवाल में अटक गए हो या आपसे सॉल्व नहीं हो पा रहा है, बस आपको इस क्वेश्चन का फोटो लेना है, क्वेश्चन को क्रॉप करना है और पाँच सेकंड के अंदर अंदर उस क्वेश्चन का वीडियो सॉल्यूशन मिल जाएगा। फिर चाहे आपका क्वेश्चन होमवर्क का हो, CBSE, Bihar, UP, Maharashtra, Rajasthan, MP किसी अन्य बोर्ड का हो, चाहे आईआईटी जी नीट या क्लास सिक्स से बारहवीं का सवाल हो, इन सब का जवाब डाउटनट ऐप पर या फिर कोई भी सब्जेक्ट हो, physics, chemistry, biology, math, science, आपके सभी सवालों के जवाब मिलेंगे आपको डाउटनट पर। साथ ही डाउटनट पर क्लास नौवीं से बारहवीं के बच्चों के लिए चल रही है English और Hindi Medium में Live Classes, यानी आप पूरी पढ़ाई होगी डाउटनट ऐप पर। तीन करोड़ से ज़्यादा बच्चे डाउटनट ऐप पर पढ़ाई कर रहे हैं, तो आप भी जाइए और डाउटनट ऐप को इंस्टॉल कीजिए।
नेक्स्ट है नामवर सिंह की रचना का नाम बताइए। नामवर सिंह की रचना का नाम बताइए। पहला है प्रगति और समाज, ठीक है, पहला है आपका प्रगति और समाज, सेकंड है जूठन, थर्ड नंबर है हार जीत और फोर्थ नंबर है रोज। ठीक है, तो नामवर सिंह की रचना का नाम बताइए। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है आपका प्रगति और समाज। ठीक है, नेक्स्ट है आपका भूषण किनकी रचना है? भूषण जो है वो किसकी रचना है? भूषण। ठीक है, ऑप्शन दिया है पहला छप्पे, सेकंड है कवित, थर्ड है दोहे और फोर्थ है आपका कड़वक। तो इसका जो राइट आंसर होगा भूषण किसकी रचना है तो हो जाएगा आपका कवित की। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ये भी क्वेश्चन आपको ऑब्जेक्टिव में ही पूछा जाएगा, लेकिन मैं यहाँ पे मिलान करके दे रहा हूँ ताकि आप लोग को और ज़्यादा अच्छे से याद हो सके। तो यहाँ पे जूठन के राइटर कौन है? ठीक है, जूठन किसके द्वारा लिखी गई है? तो यहाँ पे देख सकते हैं हर क्वेश्चन के लिए पांच ऑप्शन यहाँ पे दे दिया गया है कि ये पांचों में से कौन जो है वो जूठन के राइटर हैं। तो आपको बताना है कि जूठन के राइटर कौन है। तो आप जूठन के राइटर जो है वो है आपके ओम प्रकाश वाल्मीकि। ठीक है, जूठन के जो राइटर हैं वो है आपके ओम प्रकाश वाल्मीकि, जूठन के राइटर ओम प्रकाश वाल्मीकि। ठीक है, नेक्स्ट है आपका रोज किसके द्वारा लिखी गई है? रोज जो है वो किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये है आपके अज्ञेय के द्वारा लिखी गई है। तीन है संपूर्ण क्रांति। संपूर्ण क्रांति कौन है? जयशंकर प्रसाद। संपूर्ण क्रांति किसके द्वारा लिखी गई है? जयशंकर प्रसाद के द्वारा लिखी गई है। नेक्स्ट है आपका शिक्षा, तिरिछ। तो तिरिछ किसके द्वारा लिखी गई है? तिरिछ जो है वो आपके उदय प्रकाश के द्वारा लिखी गई है। और लास्ट में शिक्षा बच गया, तो शिक्षा किसके द्वारा है?
जे कृष्णमूर्ति के द्वारा। तो आप देख सकते हैं जूठन ओम प्रकाश वाल्मीकि के द्वारा, रोज अज्ञेय के द्वारा, संपूर्ण क्रांति जयप्रकाश नारायण, तिरछी जो हो गए उदय प्रकाश और शिक्षा जो हो गए वो जे कृष्णमूर्ति हो गए, ठीक है। तो आपको याद कर लेना है इस तरीके से। नेक्स्ट जो है आपका, ठीक है, आपको ऑब्जेक्टिव में ही पूछा जाएगा, तो भूषण एक रीति मुक्त कवि थे। तो कैसे कवि थे? भूषण एक रीति मुक्त कवि थे। तो यहाँ पे आचार्य कवि ही थे, आचार्य कवि ही थे। नेक्स्ट है आपका, प्रातः नभ था बहुत नीला जैसे मोर का नभ, ठीक है, जैसे मोर का नभ, तो क्या हो जाएगा इसका? शंख हो जाएगा। नीला शंख, नीला शंख क्या था? बहुत नीला शंख जैसे मोर का नभ। नेक्स्ट है, नील जल में या किसी की गौर खाली स्थान देह जैसे हिल रही हो, तो क्या होगा? झलमल या झिलमिल। तो गौर जो है झिलमिल देह जैसे, क्या होगा? झिलमिल देह, देह जैसे, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, खेत रहने वाले, खेत रहने वालों की सूची क्या है? प्रकाशित है या अप्रकाशित है? तो खेत रहने वालों की सूची क्या है? अप्रकाशित है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, किसी के पास पूछने का, किसी के पास पूछने का क्या है? आकाश नहीं है या अवकाश नहीं है? तो अवकाश नहीं है, छुट्टी नहीं है, ठीक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट है आपका, जगन्नाथ शीर्षक कविता के कवि कौन है? ठीक है, जितने भी ऑब्जेक्टिव देख दे रहा हूँ सभी आप याद कर लेना, सभी आपके वीवीआई में आए हैं। जगन्नाथ शीर्षक कविता के कवि कौन है? जगन्नाथ शीर्षक कविता के कवि जो है वो कौन है? तो ये है आपके केदारनाथ सिंह, केदारनाथ सिंह, ठीक है। नेक्स्ट है, मातृभूमि शीर्षक कविता के कवि कौन है? मातृभूमि शीर्षक कविता के कवि कौन है? मैथिली शरण गुप्त, रामेश्वर बहादुर सिंह, अरुण कमल या नरेश सक्सेना, या नरेश सक्सेना। तो ये है आपके अरुण कमल जी, ठीक है। अरुण कमल यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? अरुण कमल। नेक्स्ट है, एक दीक्षांत भाषण किस विद्या की रचना है? एक दीक्षांत भाषण किस विद्या की रचना है? एक, एक दीक्षांत भाषण किस विद्या की रचना है? तो चार ऑप्शन है यहाँ पे, संस्मरण, व्यंग, रिपोर्ताज या यात्रा वृत्तांत। तो सही है आपका व्यंग, एक दीक्षांत भाषण व्यंग विद्या की रचना है। नेक्स्ट है, आंखों देखा गदर किसकी रचना है? आंखों देखा गदर किसकी रचना है? ठीक है, विष्णु भट्ट, गोडसे, वरसईकर या भोला पासवान, कबीरदास या ओम प्रकाश। तो इसका राइट आंसर है आपका विष्णु भट्ट, ठीक है, option number first Vishnu Bhatt. Next question है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़, सूर्य किसकी रचना है? सूर्य जो है वो किसकी रचना है? कुमार गंधर्व, ओदोलन अस्मेकल, भगत सिंह या जगदीश चंद्र माथुर? भगत सिंह या जगदीश चंद्र माथुर। तो इसके राइट आंसर हैं, ठीक है, ओदोलन अस्मेकल। ओदोलन अस्मेकल, सूर्य जो है ओदोलन अस्मेकल की रचना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख, नेक्स्ट क्वेश्चन आपको फिलर्स की तरह दिख रहे हैं, लेकिन आपके एग्जाम में ऑब्जेक्टिव आएंगे, जैसे मैं बार बार बोल रहा हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर जो है कामनी तो अपने साथ किसकी शांति लाती थी? किसकी शांति लाती थी? कामनी तो अपने साथ किसकी शांति लाती थी? तो इसके जो राइट आंसर हो जाएंगे वो है यामिनी। नेक्स्ट है सत्य का साकार रूप, सत्य का साकार रूप ही होता है, क्या होता है? राजा या प्रजा? सत्य का साकार रूप क्या होता है? राजा या प्रजा? तो सत्य का जो साकार रूप होता है वो राजा होता है, सत्य का साकार रूप राजा होता है। ठीक है, नेक्स्ट है पुरुष और स्त्री में, पुरुष और स्त्री में किसका यह रूप आज कहीं भी देखने को नहीं मिलता है? किसका रूप जो है आज कहीं भी देखने को नहीं मिलता है? तो वो है आपका अर्धनारीश्वर का रूप जो है आज कहीं भी देखने को नहीं मिलता है। नेक्स्ट है शंख की चूड़ी, शंख की चूड़ी से क्या महसूस करा दिया गया? ठीक है, शंख की चूड़ी से क्या महसूस करा दिया गया? तो शंख की चूड़ी से कंपन को महसूस करा दिया गया। नेक्स्ट है अर्धनारीश्वर भारत का एक, अर्धनारीश्वर भारत का एक क्या है? अर्धनारीश्वर भारत का, अर्धनारीश्वर भारत का एक क्या है? किसका प्रतीक है? मिथकीय या बिंबकीय, किसका प्रतीक है? तो अर्धनारीश्वर जो है भारत का एक मिथकीय का प्रतीक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो यहाँ पे फिर आपको मिलाना है और इस तरह से सूर्य के राइटर कौन है? तो सूर्य के जो है, जो पहले ही बता दिया कि आंदोलन अस्मेकल है। नेक्स्ट है आपका पृथ्वी, तो पृथ्वी के कौन हो जाएंगे? पृथ्वी के हो जाएंगे आपके नरेश सक्सेना। नेक्स्ट है आपका उषा, जो कि बहुत बार पूछा जाता है और आज के लिए भी, भी आई है, तो इसका है शमशेर बहादुर सिंह। नेक्स्ट है आपका पेशगी, पेशगी के हैं आपके हेनरी लोपेज और जूठन का हो जाएगा ओम प्रकाश वाल्मीकि, ओम प्रकाश वाल्मीकि। ठीक है, ओम प्रकाश वाल्मीकि जो हो जाएंगे वो जूठन को हो जाएंगे। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे अगली क्लास में। ठीक है, नेक्स्ट क्लास जो है वो बायोलॉजी की क्लास है, तो आप लोग ज़रूर आएँ और अपने दोस्तों को ये बता दें, और उसमें आपका हिंदी और English दोनों में आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो अगर अभी तक आप क्लास नहीं किए हैं किसी भी सब्जेक्ट की, पहली बार जुड़ रहे हो, तो सीधा आपके इस चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, आपको वहाँ से जितनी भी वीडियोज है Question Out Series की वो आप लगा डालिए। ठीक है, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा और WhatsApp Group भी मिल जाएगा। चैनल पे पहली बार है तो नोटिफिकेशन वीडियो की तभी मिलेगी जब Question Out Series शुरू होगा। ठीक है, कब मिलेगी? जब आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे प्रेस करना है और बेल आइकन के ऊपर ऑल कर देना है ताकि सभी वीडियो आपको मिल सके। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thanks for watching this video.